हेलो बच्चों, मैं डॉक्टर नवलते भारती। आज हम लोग जो है प्रोटेक्टेड कंडीशन में गुलाब की खेती को डिस्कस करेंगे। पिछले चार लेक्चर्स में हम लोगों ने जो है ओपन फील्ड कंडीशन में रोज़ कल्टीवेशन को डिटेल में डिस्कस किया, ठीक है। तो आज से इस लेक्चर में हम लोग प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन में रोज़ को डिस्कस करेंगे और जो है ये देखेंगे कि प्रोटेक्टेड कंडीशन में रोज़ कल्टीवेशन करना ओपन कंडीशन के कंपैरिजन में जो है कितना प्रॉफिटेबल है या क्या अंतर आता है। देखिए, जो जब हम लोगों ने ओपन कंडीशन में रोज़ कल्टीवेशन को देखा तो उसके बहुत सारे ड्रॉबैक्स थे। फॉर एग्जांपल, सबसे बड़ा ड्रॉबैक तो ये है ओपन कंडीशन में कि इन्वायरमेंट आपके कंट्रोल में नहीं रहता। मीन्स इन्वायरमेंट या क्लाइमेटिक या वेदर कंडीशन आपके कंट्रोल में नहीं होती है, है ना। तो जिस फॉर एग्जांपल एक जो पर्टिकुलर टाइम का टेम्परेचर चाहिए, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड का जो सनलाइट अवेलेबिलिटी होनी चाहिए, ह्यूमिडिटी क्या होनी चाहिए ड्यूरिंग द फ्लावरिंग पीरियड, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं होती। साथ ही साथ अगर बाई चांस इंसेक्ट पेस्ट या डिजीज़ का जो है अटैक आ गया तो वो भी आपके कंट्रोल में नहीं रहता है, है ना। तो इस तरह से होता क्या है कि आपके गुलाब की जो क्वालिटी होती है वो डाउन पड़ जाती है, ठीक है। तो और साथ ही साथ जो है इसका हमें अच्छा जो है मार्केट में वैल्यू नहीं मिलता है, ठीक है। दूसरा जो ड्रॉबैक है वो ये है कि हम सीज़न पर ही डिपेंड रहते हैं रोज़ कल्टीवेशन के लिए। मींस जिस पर, मतलब साल भर में जो सपोज दैट्स की जो कूल क्लाइमेट है वो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए ही एग्जिस्ट करता है। हम उसी क्लाइमेट में ही सिर्फ या उस सीज़न के या साल के उसी पीरियड में सिर्फ हम गुलाब का उत्पादन ले सकते हैं। तो ये सारे ड्रॉबैक्स होने की वजह से जो है हम देखते हैं कि अगर प्रोटेक्टेड कंडीशन में गुलाब की खेती की जाए तो वो ज़्यादा एडवांटेजियस होगी। फॉर एग्जांपल, एक तो पहला है एडवांटेज कि ईयर राउंड कल्टीवेशन आप कर सकेंगे, क्योंकि प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन में या, या प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर के अंदर जो है क्लाइमेट पूरी तरह से आपके कंट्रोल में होता है, टेम्परेचर आप मेंटेन कर सकते हैं, सनलाइट मेंटेन कर सकते हैं, है ना, और ह्यूमिडिटी मेंटेन कर सकते हैं। साथ ही साथ किसी तरह के इंसेक्ट पेस्ट और डिजीज़ का अटैक भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए जो है ईयर राउंड ये कंडीशन आप year round irrespective of the outer climate आप इस जो है कंडीशन को मेंटेन कर सकते हैं। इसलिए जो है समर्स हो या विंटर्स हो, आप जो है साल भर गुलाब का उत्पादन ले सकते हैं और मार्केट में रेगुलर सप्लाई दे सकते हैं। साथ ही साथ प्रोटेक्टेड कंडीशन में जो गुलाब है उसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है as compare to field condition, है ना। तो इसलिए प्रति गुलाब आपको मूल्य भी बहुत ज़्यादा मिलता है। इसीलिए क्या कह रहा है, हाई वैल्यू फ्लावर क्रॉप मिलती है एक्सपोर्ट मार्केट के लिए। उसके बाद तीसरा फ़ायदा क्या है, the crop yields are the maximum level per unit area. जो क्रॉप की यील्ड है वो पर यूनिट एरिया ज़्यादा उत्पादन मिलता है, ठीक है। मतलब जैसे सपोज करिए कि आपने जो ओपन कंडीशन में अगर एक हेक्टेयर में गुलाब लगा रखा है तो उसके कंपैरिजन में आप जो है या पर या एक हेक्टेयर का हम एग्जांपल नहीं लेते, सपोज के दैट कि पर स्क्वायर मीटर ओपन फील्ड में जो आप गुलाब उत्पादन लेते हैं पर स्क्वायर मीटर में, उसके कंपैरिजन में प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर के अंदर यानी पॉली हाउस या ग्रीन हाउस के अंदर या जो है वेंटिलेटेड या ऑटोमेटेड वेंटिलेटेड जित तमाम तरह के ग्रीन हाउस स्ट्रक्चर्स आते हैं, तो उनमें जब आप प्रोडक्शन लेते हैं तो पर यूनिट जो या पर मीटर स्क्वायर एरिया में आपको ज़्यादा गुलाब का उत्पादन जो है मिलता है as compare to open condition, ठीक है। अभी हम आगे देखेंगे कि क्यों ऐसा होता है। तो प्रति इकाई क्षेत्र ज़्यादा उत्पादन मिलता है। कंट्रोल ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म वो तो रहेगा ही, क्योंकि प्रोटेक्टेड कंडीशन है, चारों तरफ से ढका है, किसी भी तरह के इंसेक्ट पेस्ट और जो है पैथोजन की एंट्री रेस्ट्रिक्ट हो जाती है, रुक जाती है, वो मतलब पैथोजन अंदर नहीं जा पाता। नेक्स्ट है conserve moisture thus need less irrigation. ये भी एक बहुत बड़ा एडवांटेज है कि जब आप प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर के अंदर कल्टीवेशन करते हैं तो सिंचाई बहुत कम पड़ती है। क्यों? क्योंकि जो भी वाटर पौधों से ट्रांसपायर होता है या जो भी वाटर सॉइल से इवेपोरेट होता है वो वाटर लॉस नहीं होता, वो ज़्यादातर समय के लिए जो है मॉइस्चर कंजर्व रहता है मिट्टी में ही, मिट्टी में और पौधे में भी, ठीक है। तो एक ये भी फ़ायदा है, हमें सिंचाई कम पड़ती है। और नेक्स्ट एडवांटेज है income from small and marginal land holding. मतलब ये कह रहा है कि अगर आपके पास थोड़ा सा ही एरिया है, है ना, as compare to open field condition जहाँ पे हम हेक्टेयर्स ऑफ लैंड्स में आप खेती करते हैं, लेकिन अगर प्रोटेक्टेड कंडीशन में आप कर रहे हैं तो आप छोटे एरिया में भी मीन्स 500 स्क्वायर मीटर का या 1000 स्क्वायर मीटर का भी एरिया है तो आप उतने छोटे से एरिया से भी आप अच्छी खासी कीमत का गुलाब उत्पादन कर सकते हैं। तो ये सबसे मेजर एडवांटेज है गुलाब के प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन करने के। तो चलिए देखते हैं कि इसका प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन करेंगे कैसे। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए किस टाइप का ग्रीन हाउस की ज़रूरत है, है ना, क्योंकि अलग-अलग क्लाइमेटिक रीजन में अलग-अलग तरह के ग्रीन हाउस की रिक्वायरमेंट होती है। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल जैसे कि टेम्परेट एरिया के जो ग्रीन हाउस होंगे वो कैसे होंगे, है ना, सब ट्रॉपिकल एरिया के ग्रीन हाउस कैसे होंगे और ट्रॉपिकल एरियाज के। तो देखिए जैसे कह रहा है अंडर माइल्ड क्लाइमेट यानी ट्रॉपिकल क्लाइमेटिक कंडीशन में जो ग्रीन हाउस की रिक्वायरमेंट होगी वो कैसी होगी, नेचुरल वेंटिलेटेड पॉली हाउस। क्यों? क्योंकि ट्रॉपिकल जो क्लाइमेट है हम लोग जानते हैं कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा ना ही हाई टेम्परेचर जाता है और ना ही बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर जाता है। मीन्स 50 टू 30 के बीच में मिनिमम मैक्सिमम टेम्परेचर दिन रात का मेंटेन रहता है, है ना, इससे ना अबव जाता है ना नीचे। तो यहाँ पर नेचुरल वेंटिलेटेड पॉली हाउस जो है वो जो है मतलब नेचुरली जिसमें वेंटिलेशन होता है जिस पॉली हाउस में, वो पॉली हाउस सूटेबल रहता है। लेकिन अब आप आइए नॉर्थ इंडियन कंडीशन में, जैसे अपने यहाँ हैदराबाद या दिल्ली या हैदराबाद जहाँ जहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है, है ना, या जो है जहाँ पर थोड़ा सा सब ट्रॉपिकल टाइप का क्लाइमेट है, वार्म है और हाई टेम्परेचर है, ठीक है ना, तो वहाँ पर जो आपको पॉली हाउस चाहिए होगा या ग्रीन हाउस चाहिएगा वो फोर्स्ड वेंटिलेशन सिस्टम वाला होना चाहिए, यानी उसमें आपको जो है अपन फैन एंड जो है पैड सिस्टम का जो पॉली हाउस होता है उससे कूलिंग मेथड प्रोवाइड करने वाला पॉली हाउस होना चाहिए, फोर्स्ड वेंटिलेशन सिस्टम होना चाहिए और नेचुरल नहीं होना चाहिए, है ना, क्योंकि नेचुरली जो है नेचुरल वेंटिलेशन जो है गर्मियों में जैसे जब लू लू वगैरह चलती है तो उतना जो है ठंडा क्लाइमेट पॉली हाउस के अंदर नहीं हो पाता, है ना, तो इसलिए हम लोग फोर्स्ड जो है वेंटिलेशन सिस्टम जो है उसमें इंड्यूस करते हैं। तो ऐसा जो है पॉली हाउस हमारे पास होना चाहिए, ठीक है। अब हमने जब पॉली हाउस हमने डिस्कस कर लिया है तो अब अब बात आती है कि अब पॉली हाउस के अंदर जो इन्वायरमेंट है वो कैसा हम मेंटेन करेंगे ताकि एक अच्छी क्वालिटी का गुलाब उत्पादन हमें मिले। तो आप जानते ही हैं कि गुलाब के लिए कैसा क्लाइमेट चाहिए। ये एक सन लविंग प्लांट है, सबसे पहली चीज़ कि सनलाइट की अवेलेबिलिटी होनी चाहिए, हाई लाइट इंटेंसिटी, और दूसरा इसका जो टेम्परेचर है डे और नाइट का रिक्वायरमेंट है, तो दिन में उसको 24 टू 26 डिग्री के आसपास टेम्परेचर रहना चाहिए और जो है रात में नाइट के दौरान जो है 15 टू 17 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास टेम्परेचर होना चाहिए, जिसको कि आसानी से आप जो है पॉली हाउस के अंदर रेगुलेट कर सकते हैं अपने फ़ैन और जो जो कूल सेल पैड आपने लगा रखा है, है ना, फ़ैन पैड मेथड्स, जो फ़ैन पैड आपने उसमें इंस्टॉल कर रखा है उसको रेगुलेट करके, ठीक है। साथ ही साथ आप उसमें 75% रिलेटिव ह्यूमिडिटी भी मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। इरिगेशन जैसे मिस्टर फॉगर लगे होते हैं जो जो बौछार विधि की जो सिंचाई होती है, है ना, तो उससे फॉगिंग करा के आप नॉर्मल ह्यूमिडिटी भी मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ सी ओ टू लेवल भी बढ़ जाता है वन थाउजेंड पी पी एम, मतलब आप मेंटेन करेंगे तो गुलाब का उत्पादन अच्छा होता है। क्यों? क्योंकि जो पौधे, गुलाब के पौधे पॉली हाउस के अंदर जो सी ओ टू रिलीज़ करते हैं वो इन्वायरमेंट में तो जा नहीं पाती, वो अंदर ही इकट्ठा होती रहती है। तो उसी सी ओ टू को पौधा फिर यूटिलाइज करता है फोटोसिंथेसिस के लिए। तो उसको ओपन कंडीशन के कंपैरिजन में प्रोटेक्टेड कंडीशन के अंदर गुलाब को ज़्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड मिल जाती है, जिससे ज़्यादा फोटोसिंथेसिस होती है और ज़्यादा फोटोसिंथेसिस होगी तो ज़्यादा फूड बनेगा, ज़्यादा फूड होता है तो पौधा उतना ही ज़्यादा रिप्रोडक्शन करता है, है ना। तो ये इन्वायरमेंटल कंडीशन सेम है गुलाब की, जो ओपन कंडीशन में चाहिए वही प्रोटेक्टेड कंडीशन में भी चाहिए। बस ओपन कंडीशन में हम एग्जैक्ट इन्वायरमेंटल कंडीशन नहीं प्रोवाइड करा पाते, पर प्रोटेक्टेड कंडीशन में हम ये कंडीशंस प्रोवाइड करा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस। अब क्लाइमेटिक रिक्वायरमेंट हमें पता चल गया, तो अब हम ग्रीन हाउस के अंदर कल्टीवेशन कैसे करेंगे। तो देखिए आप इस इमेज से समझिए कि जो है ये ग्रीन हाउस है या पॉली हाउस है ये एक, इसके अंदर देखिए इन्होंने कैसे जो है पॉली हाउस, तो आप पहले इनका देखिए कितना बड़ा ये पॉली हाउस है, एक, एक फ्रेम स्ट्रक्चर है, है ना, जिस जो चारों तरफ से पॉलीथीन से यूवी स्टेबलाइज्ड पॉलीथीन से कवर अप है, है ना। साथ ही साथ ऊपर देखिए जो हैंग करते हुए आपको कुछ दिख रहा होगा पाइप टाइप का स्ट्रक्चर, वो फॉगर है, है ना, यानी बौछार विधि से सिंचाई करने के लिए जो है ये फॉगर लगे रहते हैं, ठीक है। और नीचे देखिए एकदम बेस पर, एकदम नीचे बेस पर थोड़ा सा जो है जाली लगी हुई है, है ना, वो ओपन नहीं है एक्चुअली, वहाँ पर थोड़ी सी वो जाली लगी हुई है ताकि हवा का ग्राउंड लेवल पर एयर का जो है वो वेंटिलेशन होता रहे, ठीक है। और सामने की तरफ एंट्री पॉइंट है। तो देखिए कितना सुंदरता से यहाँ पर जो है, जो है ये ग्रीन हाउस बना हुआ है, पॉली हाउस। उसके बाद आप देखिए अब इसमें ज़मीन पर इन्होंने कितने सुंदर तरीके से जो है, जो है फ्लावर बेड इन्होंने तैयार किए हैं। इन्होंने एक से डेढ़ मीटर पूरे पॉली हाउस में एक से डेढ़ मीटर चौड़ा और लंबी जितनी भी इनकी पॉली हाउस की जो है लेंथ है चालीस से साठ मीटर जितना भी आपका लंबा है उतनी लंबी लंबी बेड्स इन्होंने तैयार कर ली है, ठीक है। रेज्ड बेड है जो कि या ले जो है रेज्ड बेड ज़मीन से मतलब चालीस से पचास सेंटीमीटर थोड़ी सी उठी हुई रेज्ड बेड इन्होंने तैयार कर ली है, ठीक है। और चौड़ाई कितनी है, एक से डेढ़। अब देखिए इसमें एक से डेढ़ चौड़ाई क्यों की है, क्यों ये जो फरो बनी हुई है, है ना, इन फरो से आसानी से चलकर दोनों साइड से हर बेड पर अप्रोच बनाया जा सकता है, इसीलिए चौड़ाई कम है और लंबाई ज़्यादा है। एकदम ऐसी ही बेड्स हम लोगों ने हम लोगों ने फील्ड कंडीशन के लिए भी डिस्कस की थी, है ना, क्योंकि जो फ्लावर, जो गुलाब की खेती चाहे ओपन कंडीशन में करिए चाहे क्लोज कंडीशन में, जो फ्लावर बेड होती है या क्यारियाँ जो बनाई जाती हैं वो इसी तरह से बनाई जाती हैं, है ना। चौड़ाई एक से डेढ़ मीटर चौड़ी और लंबी जितनी भी जगह अवेलेबल है। उसके बाद तो बेड का साइज़ क्या है, one two one point six, यानी एक से डेढ़ मीटर चौड़ा, तीस से चालीस सेंटीमीटर लॉन्ग और तीस से चालीस सेंटीमीटर हाइट या पंद्रह से बीस सेंटीमीटर ऊंचा बेड होना चाहिए। वो डिपेंड करता है कि किसी भी तरह से आप वाटर लॉगिंग ना होने पाए। वैसे तो प्रोटेक्टेड कंडीशन में वाटर लॉगिंग की प्रॉब्लम होती ही नहीं है क्योंकि कंट्रोल्ड इरिगेशन होता है, है ना, तो वो आपके मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग है और प्लांट की जो स्पेशीज़ है या वैरायटी है उसके अकॉर्डिंग है। और साथ ही साथ दो बेड के बीच की जो डिस्टेंस होगी वो जो है जो है पचास से पचहत्तर जो है सेंटीमीटर, सॉरी यहाँ पर मीटर लिखा हुआ है, अच्छा सेंटीमीटर है, zero point five to zero point seven five यानी फिफ्टी टू सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर, ये मतलब दो बेड के बीच की जो डिस्टेंस होगी वो जो है पचास से पचहत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। देखिए हम कोशिश करते हैं पॉली हाउस के अंदर कि हम पर यूनिट एरिया ज़्यादा प्रोडक्शन ले सकें, इसलिए अपने मैनेजमेंट पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए कि मैनेजमेंट ईजी हो जाए और बाकी हर एक एरिया में हर एक पॉइंट पर हम जो है प्लांटेशन करेंगे ताकि हमें एक ऑप्टिमम डेंसिटी मेंटेन करना हमारा लक्ष्य होता है, ताकि हम इतने छोटे से एरिया में हम ज़्यादा से ज़्यादा गुलाब का उत्पादन कर सकें। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट होता है मीडिया, यानी सॉइल कैसी होगी जो है प्रोटेक्टेड कंडीशन के अंदर। तो देखिए जो ऑलरेडी जो सॉइल है आपकी प्रोटेक्टेड कंडीशन के अंदर, कल प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर के अंदर या पॉली हाउस के अंदर, सबसे पहले उस सॉइल को स्टरलाइज कर लीजिए। ठीक है, अगर आप उसी सॉइल में कल्टीवेशन करना चाहते हैं तो उस सॉइल का स्टरलाइज होना बहुत ज़रूरी है, यानी किसी भी तरह के पैथोजन, इंसेक्ट, पेस्ट से आपकी सॉइल फ्री रहनी चाहिए। ठीक है, उसके बाद आप अपनी सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड करिए और सॉइल का पीएच मेंटेन करिए। ठीक है, तो अगर सॉइल में कल्टीवेशन करना चाहते हैं, अदरवाइज सॉइललेस सबस्ट्रेट भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब मिट्टी के अलावा दूसरे प्रोपोगेटिंग मीडिया भी ले सकते हैं, जैसे रॉक वूल है, पीट है, स्फैग्नम मॉस है, वर्मिक्यूलाइट है, परलाइट है, लीफ मोल्ड है, कोकोपीट है, राइस हस्क है, इसको भी आप जो है कल्टीवेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, फिर कोई भी हो, सॉइल में आप कल्टीवेशन करिए या सॉइललेस कल्चर लीजिए, जो है पर ऑर्गेनिक मैटर कंटेंट जो है वो मिट्टी में ज़्यादा होना चाहिए। मिट्टी का पीएच five to five, five point five to six point eight होना चाहिए, ये भी वही चीज़ है सॉइल रिक्वायरमेंट में, क्योंकि हम लोगों ने ओपन कंडीशन में भी देखा था कि गुलाब को जो है स्लाइटली एसिडिक जो है क्लाइमेटिक कंडीशन जो है वो सूटेबल रहती है, तो फाइव टू सिक्स के बीच में पीएच रहना चाहिए और मिट्टी की जो गहराई टू फोर्टी सेंटीमीटर अच्छी जो है ड्रेन्ड और जो है होनी चाहिए। उसके बाद ये मेथड है नेक्स्ट पॉइंट में सॉइल को स्टेरलाइज करने का, या सॉइललेस है, मीन्स आप सॉइललेस मीडिया यूज़ करें या सॉइल मीडिया, उसको अच्छे से पॉस्चराइज करें। पॉस्चराइज करने का तरीका है हॉट स्टीम। वैसे तो केमिकल मेथड भी है, मीन्स आप जो है फंजीसाइड वगैरह या हर्बिसाइड डाल के भी स्टेरलाइज कर सकते हैं। हर्बिसाइड मतलब वीड वगैरह के लिए, जैसे पॉली हाउस के अंदर जब आप कल्टीवेशन करते हैं तो वीड की प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं आती है, है ना। लेकिन आप जो है इन ऑर्गेनिक मेथड भी यूज़ कर सकते हैं या मैकेनिकल मेथड भी यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे जो है हॉट एयर ट्रीटमेंट आप अपनी मिट्टी को दीजिए, मिट्टी को हॉट एयर ट्रीटमेंट दीजिए, 70 टू 100 डिग्री सेंटीग्रेड की स्टीम पास करा दीजिए अपनी मिट्टी पर। तो क्या होगा, मिट्टी में जितने भी तरह के फंगस हैं या फंगल स्पोर्स हैं वो सब जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। 30 मिनट तक के लिए भाप जो है वो पास करानी पड़ती है। उसके लिए एक सिस्टम होता है, वो आपको इस्टेब्लिश करना होगा, तो पॉस्चराइज हो जाता है। ऑल्दो कि ये सब थोड़ा इंटेंसिव है, इसमें पैसा लगता है, इनपुट ज़्यादा लगता है प्रोटेक्टेड कंडीशन में, लेकिन हाँ इनपुट ज़्यादा लगता है तो आपको उसी क्वालिटी का गुलाब उत्पादन भी मिलता है, हाई वैल्यू का ज़्यादा गुलाब, ठीक है। और साथ या फिर आप स्टेरिलाइजेशन का दूसरा तरीका भी है कि मिथाइल ब्रोमाइड से आप अपनी सॉइल को ट्रीट कर दीजिए, या फॉर्मेलिन से कर दीजिए, या बेसामिट से, तमाम तरह के जो है सॉइल स्टेरिलाइजिंग केमिकल्स आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, ये ये तो वही इमेज है। उसके बाद नेक्स्ट है प्लांटिंग। प्लांटिंग कैसे करेंगे? अब प्लांटिंग करने के लिए six to eighteen month old budded plant आप लेंगे ड्यूरिंग मई जून में। मतलब आपने बडिंग्स की मेथड से अगर कट अगर कट फ्लावर का प्रोडक्शन करने जा रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है आपके पास बडेड प्लांट होंगे। हम लोगों ने पिछले लेक्चर्स में डिस्कस किया है कि बडिंग के थ्रू कैसे प्लांट तैयार करते हैं, है ना। तो उन प्लांट्स को आप जो कि 6 से 18 महीने के बडेड प्लांट्स जो हैं उनको आप लेंगे और मई जून में जो है प्लांटेशन के लिए वो रेडी हो जाते हैं मई जून में, ठीक है। क्योंकि आउटर क्लाइमेट भी और इनर क्लाइमेट, वैसे तो पॉली हाउस में आप कभी भी प्लांट कर दीजिए, लेकिन मई मई जून का टाइम जो है वो सूटेबल रहता है पॉली हाउस में प्लांटेशन के लिए, गुलाब के इस्टेब्लिश होने के चांसेस हंड्रेड परसेंट रहते हैं, ठीक है। सॉइल जो है शुड बी लूज होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी नहीं होनी चाहिए, मतलब ह्यूमिड होनी चाहिए पर बहुत ज़्यादा गीली और कीचड़ वाली मिट्टी नहीं होनी चाहिए। पौधों से पौधों की दूरी क्या रखेंगे? अब जैसे ये ये जो बेड बनी हुई है लंबी चौड़ी और लंबी, इसमें जो है आप लगभग 30 से 40 सेंटीमीटर, मतलब एक बेड पर 30 से 40 सेंटीमीटर की दूरी रखते हुए गुलाब के पौधे लगाएंगे रो में, ठीक है। और प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस वो वैरायटी टू वैरायटी डिपेंड करता है। अगर प्लांट जैसे फॉर एग्जांपल पॉलियंथा टाइप की वैरायटी है, है ना, तो पॉलियंथा का प्लांट कैसा होता है, ड्वार्फ होता है उस, है ना, ड्वार्फ होता है, या फ्लोरीबंदा, इनके प्लांट ड्वार्फ होते हैं। तो आप plant to plant distance 14 to 18 centimetre भी रख सकते हैं। और अगर जैसे थोड़ा सा हाइट अगर पौधे की ज़्यादा है, उस विग्रस टाइप का है तो आप 15 टू मतलब 20 सेंटीमीटर के बीच की भी डिस्टेंस आप रख सकते हैं। मीन्स ऑप्टिमम आपको इतना ध्यान रखना है कि आपका एक मीटर स्क्वायर एरिया में सात से आठ पौधे जो है हों, ठीक है ना। तो ये इतना जो है इस एक इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपको प्लांटेशन करना होता है। देखिए ये सोचने में बहुत लगता है कि कैसे 15 टू 20 सेंटीमीटर के बीच में इतनी नज़दीक नज़दीक कैसे प्लांट हो सकते हैं गुलाब के, जबकि गुलाब का पौधा तो एक बुश है, वो एक झाड़ी है, वो इतनी ज़्यादा कैनोपी लेता है। तो देखिए जब हम प्रोटेक्टेड कंडीशन में कल्टीवेशन करते हैं तो हम गुलाब में जो उसका जो कैनोपी मैनेजमेंट है उसको बहुत ध्यान देते हैं, ठीक है ना। हम गुलाब को बहुत ज़्यादा विगरस नहीं होने देते हैं, मीन्स उसमें ऐसा नहीं है कि वो अनकंट्रोल्ड ग्रो कर रहा है, उसमें बहुत सारी ब्रांचेज हैं, बहुत सारी लीफ हैं, ऐसा नहीं करने देते हैं। हम कुछ सेलेक्टेड मेन स्टेम रखते हैं और सेलेक्टेड ब्रांचेज रखते हैं और उन्हीं ब्रांचेज पर सिर्फ फ्लावरिंग होती है, ठीक है। और साथ ही साथ प्लांट का साइज़ बहुत ड्वार्फ रखते हैं। इस तरह से इन मतलब इसमें प्रूनिंग मेन चीज़ है कि आप अपने गुलाब को किस तरह से छटाई करके उसका शेप और साइज़ मेंटेन करते हैं कि छोटे सी कैनोपी में होते हुए भी, कम कैनोपी होते हुए भी वो मैक्सिमम फ्लावर प्रोडक्शन करे, है ना। तो इसलिए जब हम प्रोटेक्टेड कंडीशन में खेती करते हैं तो गुलाब के पौधों पौधे का बहुत ज़्यादा कैनोपी नहीं होती है, ठीक है, बहुत थोड़ी स्पेस में वो ईजिली हम उनको मेंटेन कर लेते हैं। तो इसलिए ये स्पेसिंग जो है वो रखी गई है कि एक मीटर यानी एक मीटर लंबा और एक मीटर चौड़ा जो स्क्वायर होगा या जगह होगी उसमें आपके सात पौधे आने चाहिए, सेवन प्लांट्स। अब मैन्योरिंग के प्लांटेशन के बाद अब आपका आता है इंटर प्रैक्टिसेस। इंटरकल्चर प्रैक्टिसेस कुछ जनरल होती हैं और कुछ स्पेसिफिक होती हैं। जैसे हम लोग ओपन कंडीशन में पढ़े थे तो एक, आप इसमें भी जनरल और स्पेसिफिक वही कल्चरल प्रैक्टिसेस करनी है प्रोटेक्टेड कंडीशन में जो आप ओपन कंडीशन में, जैसे खाद कितनी देनी है, है ना, इरिगेशन कब कब करना है, तो ये सारी चीज़ें। बस थोड़ा सा अंतर हो जाता है कि जब हम फील्ड कंडीशन में मैन्योरिंग करते हैं या फर्टिलाइज़र अप्लाई करते हैं तो वो मेथड तरीके थोड़े से डिफरेंट होते हैं और इरिगेशन के मेथड फील्ड भी थोड़े से डिफरेंट होते हैं। जैसे मैन्योरिंग, जिस मैन्योरिंग का मतलब कि ऑर्गेनिक मैन्योर जब आप ऐड करना है तो ऑर्गेनिक मैन्योर तो एफ वाई एम या कोई भी ऑर्गेनिक मैन्योर आप अपनी प्रोटेक्टेड जो सॉइल है उसमें ऐड कर सकते हैं। किस रेट से? Ten ton per hectare. Ten ton नहीं ऐड करेंगे, टेन टन पर हेक्टेयर में अगर लगता है तो उस अकॉर्डिंग आपका जो प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर है उसके एरिया के अकॉर्डिंग कैलकुलेट कर लीजिए कि कितना एफ वाई एम लग जाएगा। फिर उसके बाद है फर्टिलाइज़र को कितना लगेगा, मतलब एन पी के वगैरह। तो न्यूट्रिएंट की जो रिक्वायरमेंट है प्लांट की लीफ एनालिसिस करके देखा गया है प्रोटेक्टेड कंडीशन में, तो थ्री परसेंट नाइट्रोजन चाहिए, पॉइंट टू परसेंट फॉस्फोरस और वन पॉइंट एट परसेंट पोटाश, साथ ही साथ वन परसेंट कैल्शियम और पॉइंट टू फाइव परसेंट मैग्नीशियम। तो तो क्या रेशियो में जो है पर प्लांट पर प्लांट जो है एनपीके का क्या रेशियो होगा, वो होगा one is to point two, one is to point two is to one point two, है ना। यानी वन रेश वन जो है वो नाइट्रोजन, पॉइंट टू रेशियो जो है वो है फॉस्फोरस का, और वन पॉइंट टू है वो जो है पोटाश का, और पॉइंट थ्री जो है वो मैग्नीशियम का। तो इस रेशियो में आप पर प्लांट जो है मैन्योर फर्टिलाइज़र अप्लाई करेंगे। फर्टिलाइज़र एप्लीकेशन का मेथड क्या होगा, वो होगा फर्टिगेशन मेथड। फर्टिगेशन मतलब आप लोगों ने पढ़ा होगा, जब इरिगेशन के साथ ही फर्टिलाइज़र भी अप्लाई कर दिया जाए तो वह कहलाता है फर्टिगेशन। फर्टी मतलब फर्टिलाइज़र, गेशन वर्ड जो लिया गया है वो इरिगेशन से लिया गया है। यानी जब पानी के साथ ही फर्टिलाइज़र का लिक्विड, लिक्विड फर्टिलाइज़र को पानी में ही घोल के पानी के साथ ही सिंचाई के दौरान जब अप्लाई कर दिया जाए तो यह विधि कहलाती है फर्टिगेशन। ठीक है, आप लोग ध्यान रखिएगा। तो पॉली हाउस के अंदर जो है न्यू हमेशा फर्टिलाइज़र फर्टिगेशन के ही थ्रू दिया जाता है। क्यों? क्योंकि अभी हम देखेंगे इरिगेशन कैसे करते हैं, क्योंकि यही मेथड जो है सस्ता पड़ता है और आसान होता है, और साथ ही साथ कम जो है फर्टिलाइज़र की जो हमें रिक्वायरमेंट होती है ओपन कंडीशन में हम बहुत कम फर्टिलाइज़र में ही जो है गुलाब का उत्पादन कर लेते हैं। ठीक है, तो देखा जाए तो प्रोटेक्टेड कंडीशन में फर्टिलाइज़र और मतलब मैन्योर फर्टिलाइज़र और इरिगेशन का पैसा अच्छा खासा बच जाता है, है ना। तो फर्टिगेशन रिक्वायरमेंट में अब फर्टिगेशन करेंगे तो कितना पानी में कितना न्यूट्रिएंट होना चाहिए नाइट्रोजन का, मतलब कितना फर्टिलाइज़र नाइट्रोजन का होना चाहिए, 170 ppm nitrogen, phosphorus 34 ppm, potash 160 ppm और मैग्नीशियम 120 ppm, है ना। हर बार की सिंचाई में इतना जो है आप फर्टिलाइज़र अप्लाई करेंगे, और रेगुलर सिंचाई करनी भी नहीं होती है, पर्टिकुलर इंटरवल पर हम थोड़ा-थोड़ा न्यूट्रिएंट पौधे को देते हैं। तो इससे होता क्या है कि देखिए पीपीएम में हम न्यूट्रिएंट दे रहे हैं, ग्राम में भी नहीं, पीपीएम में, मिलीग्राम्स में हम प्रोवाइड कर रहे हैं। तो देखिए मिलीग्राम्स में हम प्रोवाइड कर रहे हैं और जितना 100% आप न्यूट्रिएंट दे रहे हैं उसमें 90% न्यूट्रिएंट पौधा ले लेता है। जबकि फील्ड में क्या होता था कि हम केजी में अप्लाई करते थे, है ना, और तब भी पौधा पीपीएम में ही एब्जॉर्ब करता है, लेकिन ज़्यादातर न्यूट्रिएंट हमारा वो फर्टिलाइज़र हमारा वेस्ट हो जाता है। तो ये चीज़ प्रोटेक्टेड कंडीशन में नहीं होने पाती। नेक्स्ट है इरीगेशन। सिंचाई कैसे करेंगे? तो सिंचाई द फर्स्ट वीक, पहला जो हफ्ते आप सिंचाई करेंगे पौधे लगाने के बाद, तो वो स्प्रिंकलर की मदद से करेंगे। स्प्रिंकलर मतलब जो बौछार के लिए पॉली हाउस की छत पर जो फॉगर लगे होते हैं, है ना, उससे फव्वारे की तरह पानी निकलता है, तो वो स्प्रिंकलर की मदद से पहले हफ्ते सिंचाई करेंगे। उसके बाद पौधा जब अच्छे से स्टेब्लिश हो जाएगा, है ना, या फिर जब खाद वगैरह देने का टाइम आएगा, तब हम जो है ड्रिप इरिगेशन से इरिगेशन करते हैं, है ना। तो three to four weeks after planting, मतलब एक महीने बाद प्लांटिंग के फिर हम ड्रिप की पाइपें बिछा देते हैं ताकि वो ड्रिप इरिगेशन करें। देखिए ये जिस तरह से इस इमेज में आप देख सकते हैं प्लांट्स के बीच में कैसे जो है बेड पर देखिएगा, जो जहाँ पर गुलाब के पौधे लगे उनके बीच में देखिए कि किस तरह से पाइप्स जो है वो ड्रिपर ड्रिप की जो पाइप्स हैं वो लगी हुई हैं, है ना, और दो रो के बीच में पाइपें बिछी हुई हैं इरिगेशन के लिए, तो इसे बोलते हैं ड्रिपर, ठीक है। तो ये ड्रिप इरिगेशन हम इसकी पाइपें उस उसके बाद बिछा देते हैं। तो उसके आ, कि, किस तरह से सिंचाई करनी है कि यानी दो लीटर पानी पर आवर जो है इस रेट से पानी ड्रिपर में चलाया जाता है कि एक घंटे में दो लीटर पानी जो है ड्रिपर से जो है इरिगेट हो, पौधे इरिगेट हो। तो देखिए दो लीटर में ही इतने सारे प्लांट को एक घंटे में दो लीटर यानी मैक्सिमम पाँच से छः लीटर आप या दस लीटर तक पानी सफिशेंट होता है थोड़े थोड़े इंटरवल पर चलाने के लिए और आसानी से पौधा ग्रो हो जाता है। तो आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा फर्टिलाइज़र और वाटर यूज़ इफिशियंसी होती है प्रोटेक्टेड कंडीशन में गुलाब के लिए। अब गुलाब में जो है प्रूनिंग कैसे करते हैं वो वही तरीका है जो हम लोगों ने पिछले उसमें देखा था, आप उसको वहीं से पढ़िएगा कि प्रोटेक्टेड कंडीशन में भी टाइम प्रूनिंग का सेम होगा, ठीक है, और जो है मेथड भी सेम होगा और टाइप्स जो डिफरेंट टाइप्स के वो सब वही है, आप उसी से पढ़िएगा। उसके बाद नेक्स्ट है जो है कल्चरल एक्टिविटी, वो है कुछ और भी कल्चरल एक्टिविटी करते हैं ओपन कंडीशन के कंपैरिजन में प्रोटेक्टेड में, वो है बेंडिंग, ठीक है। बेंडिंग क्या होता है, ये कह रहा है आफ्टर प्लांटिंग, ये कह रहा है कि after planting shoot will develop quickly, ठीक है। प्लांटिंग जैसे आपने पौधे की कर दी तो नई ब्रांचेज आना डेवलप हो जाती हैं, ठीक है। तो नई ब्रांचेज आना हो जैसे ही आती हैं उसी के साथ उस उन ब्रांचेज पर फ्लावर बड्स भी आ जाती हैं। तो वो फ्लावर बड्स हमारी रिक्वायरमेंट नहीं होती, क्यों? क्योंकि अभी पौधे में लीफ ज़्यादा नहीं है और लीफ ज़्यादा नहीं है इसलिए लीफ में बहुत ज़्यादा इसलिए मतलब पौधे में बहुत ज़्यादा अच्छा फूड का स्टोरेज नहीं है और ना ही अभी पौधे का रूट सिस्टम इतना अच्छा डेवलप हो पाया है कि वो अच्छी क्वालिटी का गुलाब उत्पादन दे। तो आपको पौधे में सबसे पहले उसकी वेजिटेटिव ग्रोथ अच्छी हो, यानी उसका मजबूत एक रूट सिस्टम हो और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लीफ हो, लीफ का प्रोडक्शन हो जाए ताकि ज़्यादा पत्तियाँ भोजन बनाएं और एक मजबूत पौधा हो और फिर उस पौधे पर जो फ्लावर बड आएगी वो अच्छी क्वालिटी की फ्लावर बड होगी। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले बेंडिंग करना है, यानी जो नई शूट्स आ रही हैं उन पर अगर बाई चांस फ्लावर बड आ भी गया है या दिखने लगे हैं तो उन फ्लावर बड्स को हम तोड़ देते हैं, है ना, और शूट को नीचे की तरफ झुका देते हैं। आप ये इमेज में देखिए कि कैसे नई जो शूट आई है, नई ब्रांचेज आई हैं, पौधों को झुका दिया गया है, ज़मीन में झुका करके थोड़ा सा सॉइल्स में धस, मतलब जो है वो सॉइल से टक कर दिया गया है, बांध दिया गया है, है ना, यानी ब्रांच, ब्रांच को हॉरिजेंटली जो है वो झुका दिया, बेंड कर दिया गया है। इस प्रोसेस को बोलते हैं बेंडिंग। अब करते क्यों हैं ये, होता क्या है, इससे फ़ायदा क्या होता है? अगर आप लोगों को याद हो, मैंने क्लास में भी बताया था कि ऑक्सिन का प्रोडक्शन जो है ब्रांच की टिप पर होता है, है ना, किसी भी ब्रांच की टिप पर ऑक्सिन का प्रोडक्शन होता है और ऑक्सिन जब ज़्यादा, जब तक प्रोडक्शन होता है वो साइड ब्रांचिंग नहीं होने देता। किसी ब्रांच में जब तक उसका रेशियो ज़्यादा होता है साइटोकाइनिन के कंपैरिजन में, वो उस ब्रांच में साइड या उस शूट में साइड ब्रांचिंग नहीं होने देगा। जब हम बेंड कर देते हैं तो टिप पर जो ऑक्सिन या शूट की टिप पर जो ऑक्सिन प्रोड्यूस होता है वो ऑक्सिन जो है नीचे की तरफ फ्लो नहीं कर पाता, ठीक है। तो नीचे की तरफ जब फ्लो नहीं कर पाता वो यानी वो ऑक्सिन टिप पर ही प्रेजेंट रहता है, तो उस शूट में जगह जगह पर जो नोड्स हैं उन नोड्स में जो साइटोकाइनिन है वो एक्टिवेट हो जाता है और वो साइटोकाइनिन फिर साइड ब्रांचिंग प्रमोट करता है। तो इस तरह से होता क्या है कि आपने जो शूट आप झुका देते हैं, जो बेंड करा देते हैं, उसमें बहुत सारी जो है ब्रांचेस निकल आती है और उन ब्रांचेस पर ढेर सारा, ढेर सारी लीव्स भी प्रोड्यूस हो जाती हैं और वो लीव्स जब ज़्यादा लीव्स प्रोड्यूस होती हैं तो वो ज़्यादा फोटोसिंथेसिस करती हैं, यानी ज़्यादा फूड प्रोडक्शन करेंगे और ज़्यादा फ्रूट प्रोडक्शन करेंगी तो वो ज़्यादा पौधा जो है वो स्ट्रॉन्ग रूट सिस्टम का पौधा बनता है, है ना। अब उस प्लांट पर फिर जब नॉर्मल बड आती है फ्लावर तो वो अच्छी क्वालिटी की फ्लावर बड होती है, है ना। तो ये एक ऑपरेशन बेंडिंग है जिसको कि हम लोग प्रोटेक्टेड कंडीशन में करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है ऑपरेशन है वो है बड कैपिंग। ये भी एक इंटरकल्चरल प्रैक्टिस है जो कि बहुत ज़रूरी होती है प्रोटेक्टेड कंडीशन के अंदर। आप ये इमेज में देखिए कि कैसे बड्स को एक जालीदार नायलॉन की नेट बन, ये बड कैप बनाई, बनी, बनती हैं, मिलती हैं मार्केट्स में। तो आप इस तरह से ये एक नायलॉन नेट की कैप होती है जिसको जब जैसे ही फ्लावर में बड्स आती हैं उस समय हम इन ये कैप्स को पहना देते हैं बड को, ठीक है, जैसे ही बड आती हैं। तो होता क्या है इससे, कह रहा the buds, flower buds are inserted with nylon cap, यानी फूलों पौधे में जो फ्लावर बड आ रही है उसमें एक नायलॉन कैप पहना दिया जाता है, जिससे क्या फ़ायदा होता है, which help for increasing the bud size, इससे बड का साइज बढ़ जाता है।
साथ ही साथ हम इस बेड को तब तक नहीं रिमूव करते जब तक कि ये फाइनली रिटेलर के हाथ तक पौधा नहीं है, यानी बड, बड पहने पहने ही, ये जालीदार बड होती है इसलिए एरेशन होता ही रहता है, यानी बड, फ्लावर बड में जो कैप है वो लगे ही हम उसको हार्वेस्ट करते हैं, उसको लगे लगे ही हम ट्रांसपोर्ट करते हैं, ठीक है। इससे क्या होता है कि बड डैमेज नहीं होने पाती, बड में मॉइस्चर लॉस ज़्यादा नहीं होने पाता, उसका माइक्रो क्लाइमेट बहुत अच्छा मेंटेन रहता है, है ना। वो तो इस तरह से इस बड कैपिंग से फ्लावर की क्वालिटी तो अच्छी होती होती है, साथ ही उसकी शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाती है। तो ये जो है एक इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस है जिसको कि गुलाब में करना सही रहता है, स्पेशली इन कट फ्लावर। तो ये बेंडिंग और बेड कैपिंग जो है ये एडिशनल कल्चरल प्रैक्टिसेस हैं जो आपने ओपन कंडीशन में पढ़ी, प्रूनिंग, डिसकरिंग, थिनिंग, डिसबडिंग, डिफोलिएशन या डी शूटिंग। उसके अलावा ये दो प्रैक्टिस और हैं, बेंडिंग और बड कैपिंग, जिसको कि प्रोटेक्टेड कंडीशन में करते हैं। तो ये जो है आप ध्यान रखिएगा इस बात को। उसके बाद हार्वेस्टिंग। अब हार्वेस्टिंग कैसे करेंगे गुलाब की, तो कह रहा है हार्वेस्टिंग मैच्योरिटी इंडेक्स वही है जो ओपन कंडीशन में होता है जज करने का कि कब आप जज करेंगे कि आपका गुलाब रेडी है। तो सबसे पहले आप अपनी देख लीजिए कि मार्केट कहाँ पर आपको गुलाब जो है भेजना है, लोकल मार्केट है और या फिर डिस्टेंट मार्केट है या एक्सपोर्ट पर्पज़ से है, वो सारी चीज़ें। लेकिन बेहतर होता है कि गुलाब को टाइट बड स्टेज में हार्वेस्ट करना, है ना। कट फ्लावर की मैच्योरिटी इंडेक्स है टाइट बड स्टेज, यानी जब एक या दो पेटल्स जो है दिखने लग जाए, कैल जो वो है कैलिक्स है फ्लावर बड का, वो थोड़ा सा कैलिक्स के बीच बीच से कलर्स आपको फ्लावर की पेटल्स की दिखने लगे, पर अभी जो है अनफोल्डिंग नहीं हुई हो, तभी हम फ्लावर को हार्वेस्ट कर लेंगे एक सिकेटियर की मदद से। तो ज़्यादातर इसमें देखा गया रेड या पिंक कलर के अगर फ्लावर का कल्टीवर है आपका, रेड और पिंक वैरायटी है, तो उनमें जब पहली दो पेटल थोड़ा सा दिखना शुरू हो जाती है, अनफोल्डिंग उनकी थोड़ी शुरू हो जाती है, तब हार्वेस्ट करते हैं, ठीक है। और येलो कल्टीवार को स्लाइटली अर्लियर, थोड़ा उनसे पहले हार्वेस्ट करते हैं, और वाइट कल्टीवार को रेड और पिंक के थोड़ा सा और लेट में हार्वेस्ट करते हैं। तो ये वैरायटी वाइज भी थोड़ा सा टाइम वेरी करता है, लेकिन टाइट बड स्टेज ही होती है। कब करेंगे harvesting? Harvesting is done preferably during early morning hours, यानी सुबह के टाइम करेंगे। सुबह के टाइम, वैसे सुबह के टाइम क्या हम ग्रीन हाउस के अंदर या पॉली हाउस के अंदर हम हार्वेस्टिंग जो है वो चौबीसों घंटे करते हैं। इसमें अर्ली मॉर्निंग आवर सही नहीं है, आप लोग इसको थोड़ा नोट्स में करेक्शन कर लीजिएगा। ओपन कंडीशन में अर्ली मॉर्निंग आवर्स में करते हैं, ठीक है। वो फिर दोपहर में और शाम को करना ठीक नहीं रहता, क्योंकि ओपन कंडीशन में धूप पौधे पे पड़ती है तो वाटर का कंटेंट पौधे में कम हो जाता है। लेकिन पॉली हाउस के अंदर ऐसा नहीं होता। पॉली हाउस के अंदर रात हो या दिन हो या शाम हो या दोपहर हो, चौबीसों घंटे ट्वेंटी फोर आवर्स जो है पौधे में अच्छी खासी टर्जिडिटी और ह्यूमिडिटी मेंटेन रहती है, इसलिए आप जो है आ, हर दो घंटे पर भी आप हार्वेस्टिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए जो है ये ये लाइन यहाँ पर सही नहीं है, आप लोग इसे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि जो है harvesting can be done at any time under the poly house. उसके बाद क्या है, flowering yield ranges from 100 to 150 stem. कितनी यील्ड होती है, कह रहा है 100 से 150 स्टेम जो है आ, मिलती है। वैरायटी टू वैरायटी डिपेंड करता है, आ, कुछ वैरायटीज़ में 200 टू 225 स्टेम भी मिलती हैं, कभी 250 टू 350 तक मिलती हैं पर मीटर स्क्वायर एरिया से इन लार्ज हाइब्रिड टी में। देखिए पर मीटर स्क्वायर एरिया में लार्ज हाइब्रिड टी में इतना ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, हंड्रेड से सौ से डेढ़ सौ स्टेम, ठीक है ना। और मीडियम टाइप में 200 टू 25 जो है फ्लावर्स मिलते हैं, और स्मॉल या स्प्रे टाइप में ढाई सौ से 300 जो है स्प्रे मिलते हैं। वो भी ईयरली ये है, यानी साल भर में आप इतना उत्पादन ले लेते हैं। फिर यील्ड, पौधा यील्ड देना कब से शुरू करता है, four to five month after planting, यानी प्लांटेशन के बाद चार से बडेड प्लांट जब आपने लगा दिए तो प्रोटेक्टेड कंडीशन के अंदर चार से पाँच महीने के बाद पौधा यील्ड जो है वो देने लगता है। और स्टेम की लेंथ 40 से 90 सेंटीमीटर आप रख सकते हैं, मतलब इतना वैरायटी टू वैरायटी ये वेरी करता है। तो ये प्रोटेक्टेड कंडीशन में गुलाब की खेती है। तो आपने देखा होगा कि ओपन कंडीशन के अंदर प्रोटेक्टेड कंडीशन में गुलाब की खेती आसान भी है और जो है पौधे पौध मतलब फ्लावर की क्वालिटी भी अच्छी होती है, पौधा सुरक्षित भी रहता है और आपको कम एरिया में ही मैक्सिमम प्रोडक्शन मिलता है as compare to open condition. तो इसलिए अब ज़्यादातर गुलाब की खेती अगर आप कमर्शियल लेवल पर आप देखते हैं तो वो प्रोटेक्टेड कंडीशन में कट फ्लावर का अगर आप प्रोडक्शन कर रहे हैं तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल है as compare to open condition. उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग गुलाब का फ्लावर फोर्सिंग और जो है पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद रोज़ का चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो, तो तब तक के लिए थैंक यू।